गाइस ये है वीवो की तरफ से आने वाला vivo x200 और फिलहाल ये है sixteen G B RAM one T B variant. और बॉक्स को ओपन करने पर सबसे पहले स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है। फिलहाल इसे हम करते हैं साइड में और बॉक्स के सेकंड सेक्शन में हमें वीवो की तरफ से कुछ ज्ञान से भरे हुए पत्र और एक बैक कवर जो लेदर फिनिशिंग के साथ में आता है। और इसके अलावा यहाँ पर हमें एक नाइन्टी what का एडेप्टर देखने को मिल जाता है जो आता है यूएसबी ए पोर्ट के साथ में with U S B A to type C data cable. और बॉक्स के लास्ट में हमें सिम इजेक्टर टूल देखने को मिल जाता है। और अब आते हैं सीधे अपने स्मार्टफोन में और फर्स्ट ऑफ ऑल स्मार्टफोन की हम प्रोटेक्शन लेयर को रिमूव करते हैं और स्मार्टफोन का इन हैंड व्यू एक्चुअल में काफी ज्यादा प्रीमियम फील होता है। बात करें स्मार्टफोन की हम फिजिकल व्यू की, तो स्मार्टफोन के राइट हैंड साइड में volume up and down button के साथ में पावर बटन, टॉप में सेकेंडरी माइक्रोफोन और स्पीकर और कुछ पैटर्न, वही लेफ्ट साइड में पैटर्न देखने को मिल जाते हैं। बाकी स्मार्टफोन के बॉटम में speakers, USB type C port, primary microphone और सिम ट्रे देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर एक हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है। वही स्मार्टफोन की बैक साइड में हमें एक बड़ा सा कैमरा आइलैंड देखने को मिल जाता है जिसमें हमें ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसका प्राइमरी सेंसर है 50 मेगापिक्सल का एंड सेकेंडरी सेंसर है पैरास्कोप के लिए 200 मेगापिक्सल्स का। थर्ड सेंसर है 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल शॉट्स के लिए और लेंस में हमें जाइस की टी कोटिंग देखने को मिल जाती है। कैमरा आइलैंड के कॉर्नर में हमें एलईडी फ्लैश देखने को मिल जाता है। इसके चिन साइड में वीवो की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और बाकी वीवो ने यहाँ पर हमें ग्लास फिनिशिंग को प्रोवाइड किया है, लाइट पड़ने पर रिफ्लेक्ट करता है। वहीं पर बात करें स्मार्टफोन की हम फ्रंट साइड की, यहाँ पर हमें 6.78 इंच के एक L T P O AMOLED display देखने को मिल जाती है विद 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में। और इतना ही नहीं बल्कि यहाँ पर हमें एक सेंटर पंच होल कटआउट देखने को मिल जाता है जिसमें लगा हुआ है 32 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर, सेल्फी और वीडियो कॉल जैसी चीजों के लिए। बाकी डिस्प्ले में हमें बिल्कुल माइन्यूट ब्लेजर्स देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की क्वालिटी बिल्कुल नेक्स्ट लेवल है। डिस्प्ले में हमें पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है और साथ में H D R ten plus का सपोर्ट मिलता है, जिससे आप जिस भी कंटेंट को कंज्यूम करेंगे उसका एक्सपीरियंस भी डिसेंट होने वाला है। फोन को पावर देने के लिए इसमें लगा हुआ है मीडियाटेक डायमेंसिटी 9400 चिपसेट जो 3 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है, जिस कारण से स्मार्टफोन में मल्टीटास्किंग को हैंडल करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। वहीं पर बात करें इसके गेमिंग पॉइंट ऑफ व्यू की, तो यहाँ पर हमें एक डिसेंट गेमिंग परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है। और इसके अलावा वीवो ने यहाँ पर एक बड़ी सी बैटरी को प्रोवाइड किया है जिसे चार्ज करने के लिए 100 वॉट की वायर्ड और 50 वॉट की वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। बात करें इसके हम कैमरे की, तो यहाँ पर हमें काफी सारे मोड्स देखने को मिल जाते हैं, बट वीवो इस बार दावा करता है कि सैमसंग से भी ज्यादा तगड़ा जूम कैपेबिलिटी ये अपने फोन में प्रोवाइड करेगा, जिसके टेस्टिंग सैंपल्स को फिलहाल आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। और आप देखो इसके कुछ कैमरा सैंपल्स को। और सिक्योरिटी के लिए यहाँ पर हमें अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाता है जो क्विकली फोन को अनलॉक कर देता है। और इतना ही नहीं, वीवो ने यहाँ पर में एप्पल जैसा ही डायनेमिक आइलैंड को भी प्रोवाइड किया है और वीवो के इस डायनेमिक आइलैंड को आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज करके अपनी मल्टीटास्किंग की स्पीड को इंक्रीज कर सकते हो। लॉन्च इवेंट रखा गया है 14 अक्टूबर को। पहले ये चाइना में देखने को मिलेगा, उसके बाद फिर इंडिया में।